हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Math Indians में। कक्षा 11गणित में इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा एक नया चैप्टर, चैप्टर नंबर 6 भाई, जिसका नाम है रैखिक असमिकाएं, linear inequalities. अब भाई सबसे पहले आपको हम बताएंगे कि रैखिक असमिकाएं क्या होती हैं और भाई उसके बाद हम एक्सरसाइज 6.1 को इसी वीडियो में शुरू कर देंगे। तो भाई एकदम ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको हम बताने वाले हैं कि रैखिक असमिकाएं क्या होती हैं। अब देखो भाई, जैसे कहीं पर लिखा है रैखिक, भाई रैखिक अर्थात लीनियर का मतलब होता है जहां पर कोई भी चर दिया हो लेकिन भाई उसकी एक घात हो तो उसे हम कहते हैं यह रैखिक है। जैसे कहीं पर लिखा हो x प्लस फोर, ठीक है, तो भाई समझ जाओ यह रैखिक रूप है, क्योंकि यहां पर जो हमारा चर है x उसकी एक पावर है। जरूरी नहीं है कि वहां पर एक ही चर हो, चर एक से ज्यादा हो सकते हैं लेकिन भाई पावर एक ही होनी चाहिए। जैसे कहीं पर लिखा हो इस प्रकार से, ठीक है, तो हम कहेंगे यह रैखिक समीकरण है, क्योंकि भाई यहां पर x और y दो चर हैं लेकिन प्रत्येक की एक एक घात ही है। भाई रैखिक में कहीं पर ऐसे नहीं लिखा होना चाहिए, अगर कहीं पर ऐसे लिखा हुआ है तो आप भाई ये रैखिक समीकरण नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर x की एक घात है, y की एक घात है और भाई कुल मिलाकर यहाँ पर दो घातें बन जाएंगी, तो ये वाला रैखिक समीकरण नहीं कहा जाएगा। तो भाई समझ में आ गया कि रैखिक का मतलब क्या होता है। रैखिक का मतलब होता है जहां पर कोई भी चर हो लेकिन भाई उसकी ना एक ही घात हो तो उसे हम कहते हैं रैखिक। अब भाई आ जाओ असमिकाओं पर। अब ये असमिकाएं क्या होती हैं भाई ध्यान देना। जैसे यहां पर देख लो, यहां पर भाई क्या है कि बराबर का निशान लगा हुआ है, एक पक्ष इधर लिखा है एक पक्ष उधर लिखा है, तो इसे हम कहेंगे यह एक समीकरण है। ये वाला भी एक समीकरण है। समीकरण का मतलब होता है वहां पर भाई बराबर का निशान लगा होना चाहिए, लेकिन भाई असमिकाओं में ऐसा नहीं होता है। असमिकाओं में क्या होता है, बराबर का निशान नहीं लगा होता है। अब भाई ध्यान देना, इसमें कौन कौन से निशान लगे होते हैं। एक भाई निशान ये होता है और एक होता है ये वाला, स्मॉलर देन ग्रेटर देन, छोटा है बड़ा है। भाई इस प्रकार के अगर निशान लगे हों और कुछ इसी प्रकार की संख्याएं लिखी हों तो उसे हम कह देंगे ये असमिका है। जैसे भाई कहीं पर लिखा हो इस प्रकार से, ठीक है, ये लिखा है x is greater than four, x बड़ा है 4 से। तो देखो अगर यहां पर x इस प्रकार से आप लिख दोगे तो भाई ये तो एक समीकरण बन जाएगा, क्योंकि यहाँ x बराबर 4 लिखा हुआ है। लेकिन अगर बराबर की जगह पर आप स्मॉलर देन और ग्रेटर देन इनका प्रयोग कर दोगे तो भाई उसे हम असमिका कह देंगे। तो वहां पर क्लियर नहीं होता है कि भाई x का मान क्या है, लेकिन ये क्लियर होता है कि x का मान 4 से तो बड़ा है। भाई ये लिखा है x बड़ा है 4 से, तो x का मान 4 से तो बड़ा है, लेकिन कितना है ये क्लियर नहीं है। जबकि यहां पर क्या होता है, यहां क्लियर है कि x का मान 4 के बराबर है।
ठीक है भाई, तो समझ में आ गया, जहां पर बराबर के निशान के बजाय इस प्रकार के भाई निशानों का प्रयोग होगा, आप समझ जाओगे कि वह एक असमिका है। आप ध्यान दीजिएगा कि भाई असमिकाओं में ना चार प्रकार के चिन्ह लगाए जाते हैं। एक तो हो गया ये वाला स्मॉलर देन, ठीक है, एक ये हो गया, ये हो गया ग्रेटर देन, ये छोटा है ये बड़ा है। अगर कहीं पर इस प्रकार लगा हो तो भाई इसे बोलते हैं smaller than or equal to, छोटा है या बराबर है। यहां पर क्या होगा भाई, बराबर भी हो सकता है और छोटा भी हो सकता है। चौथा निशान इस प्रकार से हो जाएगा greater than or equal to, बड़ा है या बराबर है। ठीक है, समझ में आ गया। तो भाई इस प्रकार के चार निशान जो हैं आपको असमिकाओं में देखने को मिल जाएंगे। वहां बराबर का निशान होता था, यहां पर भाई आपको चार प्रकार के निशान मिलेंगे। जैसे ही आपको ये निशान मिलेंगे आप जान जाओगे ये समीकरण नहीं है, ये असमिका है। अब भाई थोड़ा सा डिफरेंस देख लो कि समीकरण और असमिका में डिफरेंस कहां कहां पे होता है। जैसे भाई कहीं पर लिखा हो x बराबर चार, तो ये एक समीकरण है। तो भाई समीकरण की एक खास बात होती है, आप दोनों पक्षों में कोई भी संख्या जोड़ सकते हो, कोई भी संख्या घटा सकते हो, किसी भी संख्या से गुणा कर सकते हो और भाग भी कर सकते हो। भाई इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, बराबर के निशान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन भाई असमिका में क्या होता है, कभी-कभी प्रभाव पड़ जाता है। जैसे अगर भाई कहीं पर लिखा हो चार बड़ा है तीन से, तो भाई आपको पता होना चाहिए कि चार तीन से बड़ा होता है। क्लियर है यहाँ पे। लेकिन अगर हम दोनों पक्षों में यहां माइनस से गुणा करना चाहें, भाई दोनों पक्षों में आप माइनस से गुणा कर दो, जैसे यहां करोगे तो क्या जाएगा भाई, माइनस एक्स बराबर माइनस चार, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप माइनस से गुणा कर सकते हो। यहां पर करोगे तो भाई ये आ जाएगा माइनस चार और ये हो जाएगी माइनस तीन। अभी आपको भाई पता होना चाहिए कि चार तो तीन से बड़े होते हैं, लेकिन माइनस चार माइनस तीन से बड़े नहीं होते हैं, छोटे होते हैं। तो भाई बीच वाला चिन्ह बदल जाएगा। तो भाई जो बीच वाला चिन्ह है वो कब बदलता है, जब आप दोनों पक्षों में माइनस से गुणा कर देते हो। तो ये हो गई हमारी पहली कंडीशन। अगर हम दोनों पक्षों में माइनस से गुणा कर देंगे तो क्या होगा, बीच वाला चिन्ह बदल जाएगा। पहले था ये ग्रेटर देन, अब ये हो गया है स्मॉलर देन। एक और कंडीशन है, अगर भाई कहीं पर इस प्रकार से लिखा हुआ है और आप संख्याओं को उल्टा करके लिख दो, जैसे एक बटे चार और यहां लिख दो एक बटे तीन, चार तो तीन से बड़े हैं लेकिन एक बटे चार एक बटे तीन से बड़े नहीं हैं, छोटे हैं, तब भी यहां पर चिन्ह बदल जाएगा। तो हमारे पास केवल दो कंडीशन है चिन्ह बदलने की। कौन कौन सी हैं कि भाई अगर आप दोनों पक्षों में माइनस से गुणा करते हो तो चिन्ह बदल जाएगा, अगर आप संख्याओं को वन अपॉन करके लिखते हो तब भी बीच वाला चिन्ह बदल जाएगा। बाकी भाई जो प्रॉपर्टीज हैं वो एकदम बराबर की तरह ही रहेंगी और इसे हम समीकरण की तरह ही हल किया करेंगे। बस आपको खाली ये वाले दो पॉइंट याद रखने हैं, ठीक है।
अब भाई मान लो कि कोई सवाल लिखा है तो उसे हम हल कैसे करेंगे। अब भाई ध्यान दीजिए, हमने यहाँ ना पहला उदाहरण लिखा हुआ है, लिखा है तीस एक्स छोटा है दो सौ से। अभी आपके पास यहाँ दो ऑप्शन है और भाई दोनों ऑप्शन के हिसाब से ना आपको x के मान निकालने हैं। पहला है x प्राकृतिक संख्या है, दूसरा है x ना पूर्णांक है। आपको भाई दोनों ही हिसाब से ना अलग अलग x के मान निकालने होंगे। तो भाई इसे हल करते हैं। क्या लिखा हुआ है? लिखा है तीस एक्स छोटा है दो सौ से। अब भाई आप चाहो तो दोनों पक्षों में तीस से भाग कर सकते हो। देखो अगर आप प्लस की संख्या से भाग करते हो या गुणा करते हो तो भाई चिन्ह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप माइनस की संख्या से गुणा करते हो या भाग करते हो तो क्या होगा, चिन्ह भाई पलट जाएगा। तो यहां तो हम 30 से भाग करने वाले हैं तो चिन्ह तो पलटेगा नहीं। तो अगर आप 30 से भाग करोगे तो यहां पर 30 गायब हो जाएंगे और यहां आ जाएगा 200 बटे तीस। भाई जीरो जीरो काट लो, x छोटा है बीस बटा तीन, भाई सही करके लिखोगे तो आ जाएगा छह सही दो बटा तीन। ये आ गया आपका x का मान कि भाई x जो है वो छह सही दो बटे तीन से छोटा है। अब आ जाओ पहले वाले ऑप्शन पर। पहला ऑप्शन क्या है, कह रहा है x एक प्राकृतिक संख्या है। आप जरा बताओ कि भाई x के कौन कौन से मान संभव होंगे। देखो छह सही दो बटे तीन से छोटी संख्याएं ज्ञात करनी है, संख्याएं ऐसी हों जो प्राकृतिक संख्याएं हों। तो छह सही दो बटे तीन से छोटी संख्या हो जाएगी छह, भाई छोटी होगी ना, उससे छोटी होगी पांच, उससे छोटी होगी चार, उससे छोटी होगी तीन, फिर दो होगी और भाई लास्ट में होगी एक। एक से छोटी कोई प्राकृतिक संख्या होती नहीं है। तो यहां पर x का मान क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह, बस केवल छह ही मान हो सकते हैं। कब? जब x एक प्राकृतिक संख्या है तब। अगर x पूर्णांक हो तो भाई क्या करोगे आप, ध्यान दीजिएगा, अभी आपको भाई ज्ञात करने हैं छह सही दो बटा तीन से छोटे पूर्णांक। तो छह सही दो बटे तीन से छोटा पूर्णांक कौन होगा, छह होगा हमारे पास, उससे छोटा पांच होगा, उससे छोटा चार होगा, फिर भाई तीन होगा, दो होगा, एक होगा। अब भाई एक से छोटा भी पूर्णांक होता है, जीरो होता है, जीरो से छोटा माइनस एक, उससे छोटा माइनस दो, और ऐसे भाई आप माइनस में जहां तक चाहो वहां तक संख्याएं लिख सकते हो, अर्थात भाई अनगिनत संख्याएं हो जाएंगी माइनस में, लेकिन प्लस में केवल छह तक ही संख्याएं मानी जाएंगी। तो देखा आपने, जब x का मान प्राकृतिक था तो उत्तर ये वाला आया, जब x का मान पूर्णांक है तो उत्तर आया हमारा ये वाला। तो भाई यहां पर क्या होगा, इस प्रकार से ना x के मान बदल जाया करेंगे। तो आपको भाई विचार करना होगा कि प्राकृतिक में क्या होगा, पूर्णांक है तो क्या होगा, वास्तविक संख्याएं हैं तो क्या होगा, काल्पनिक है तो क्या होगा, भाई उस हिसाब से क्या होगा, आंसर बदल जाया करेंगे। तो भाई समझ में आया हमारा पहला उदाहरण। तो भाई इस प्रकार से ना आपको सवालों को हल करना है। अगर यहां तक पूरा पूरा आपकी समझ में आ गया है तो अब हम एक्सरसाइज 6.1 को शुरू कर सकते हैं। अब भाई ध्यान दीजिए हमारी प्रश्नावली पर हमने क्या किया है, पहले दो सवाल लिखे हुए हैं, दोनों सवालों में आपको x के मान निकालने हैं और भाई दोनों ही सवालों में आपके पास ना x के दो दो ऑप्शन हैं। पहला है जब प्राकृतिक संख्या होगी और भाई दूसरा है जब पूर्णांक होगी। दोनों सवाल एकदम सेम है। देखो भाई कैसे करने हैं, ये तो एकदम उदाहरण की तरह ही है जो हमने आपको अभी बताया था। भाई लिखा है चौबीस एक्स छोटा है सौ से, तो आप पहले क्या करोगे, चौबीस से भाग करने पर, जब यहां आप चौबीस से भाग कर दोगे तो भाई इधर से चौबीस गायब हो जाएंगे और यहां पर क्या आ जाएगा, सौ बटा चौबीस। अगर आप प्लस की संख्या से गुणा या भाग करते हो तो चिन्ह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। आप क्या करोगे भाई, यहां यहां आप चाहो तो चार से काट सकते हो, ठीक है भाई। यहां आ जाएगा पच्चीस और यहां आ जाएगा छह, आ गया पच्चीस बटा छह, छह चौक चौबीस, चार सही एक बटा छह, सॉरी यहां छोटा है। अब x छोटा है चार सही एक बटा छह, अब क्या करना है, यहां से ना आपके पास दो ऑप्शन है। पहला कह रहा है कि जब x प्राकृतिक संख्या है, यहां पर डाल लो, जब प्राकृतिक संख्या है तब x का मान क्या होगा। अब भाई ध्यान देना है आपको, x का मान है चार सही एक बटा छह से छोटा, तो चार सही एक बटा छह से छोटी संख्या तो चार होगी, उससे छोटी तीन होगी, उससे छोटी दो होगी और भाई उससे छोटी एक होगी, और एक से छोटी प्राकृतिक संख्याएं होती नहीं है, तो हमारे x के मान ये वाले प्राप्त हो जाएंगे। अगर यहीं पर कह दे कि भाई पूर्णांक है, तो आप पूर्णांक में क्या करने वाले हो भाई, सेम रहेगा, बस थोड़ा सा देखना अंतर आ जाएगा। स्टार्टिंग वहीं से होगी चार तीन दो एक, लेकिन पूर्णांक एक से भी छोटे होते हैं तो एक के बाद जीरो भी आएगा, माइनस एक भी आएगा, माइनस दो भी आएगा, और ऐसे भाई माइनस में संख्याएं आती ही चली जाएंगी, तो उसे हम डॉट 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 करके दिखा देंगे। तो ये हो जाएगा हमारा पहला सवाल, आपको ना कुछ इस प्रकार से लगाना है। तो ये तो एकदम उदाहरण की तरह था, ये वाला थोड़ा डिफरेंट है। देखो क्या लिखा है, माइनस बारह एक्स बड़ा है तीस से। अभी क्या करना है, देखो x के साथ माइनस है तो क्या करना पड़ेगा, माइनस बारह से भाग करना पड़ेगा। यहां आप लिख सकते हो कि माइनस बारह से भाग करने पर। अब देखो माइनस की संख्या से गुणा या भाग करोगे तो क्या होगा, चिन्ह बदल जाएगा। तो यहां अगर माइनस से भाग करोगे तो आप x बचेगा, भाई माइनस बारह तो गायब हो जाएंगे, चिन्ह लग जाएगा उधर की ओर और हो जाएगा तीस बटे माइनस बारह। ठीक है भाई, यहां पर भाग कर दोगे तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा माइनस टू पॉइंट फाइव, एक्स छोटा है माइनस दो दशमलव पांच से। अब पहला ऑप्शन है प्राकृत संख्या वाला। आप जरा हमें बताओ कि क्या कोई ऐसी प्राकृतिक संख्या हो सकती है जो माइनस दो दशमलव पांच से छोटी हो? हो ही नहीं सकती है, क्योंकि प्राकृतिक संख्याएं हमेशा प्लस की होती हैं, तो वो माइनस की संख्या से हमेशा बड़ी होंगी, छोटी हो ही नहीं सकती हैं। तो यहां x का मान फाइव आएगा, अर्थात भाई x का कोई भी मान नहीं होगा। कब? जब x प्राकृत संख्या है तब। लेकिन अगर x पूर्णांक है तो मान होगा। अब देखना क्या मान होगा भाई, माइनस दो दशमलव पांच से छोटी संख्या कौन होगी? माइनस तीन होगी, फिर भाई माइनस चार होगी, माइनस पांच होगी, और इस प्रकार से आप माइनस की और कोई भी संख्या लिखते चले जाओ, सब x का मान होंगे। ये मान कब निकाल रहे हैं हम? जब x एक पूर्णांक है तब। जब x प्राकृतिक संख्या थी तब x का मान फाइव आया था। फाइव का मतलब है x का कोई भी मान आपको प्राप्त नहीं होगा। अब भाई आ जाओ प्रश्न नंबर तीन और चार पर। भाई दोनों ही सवाल लगभग लगभग समान है। यहां पर भी दो ऑप्शन है, पहला है पूर्णांक है और वास्तविक संख्याएं हैं। यहां पर भी भाई x के दो ऑप्शन मिलेंगे, पहले में होगा पूर्णांक है और दूसरे में है कि वास्तविक संख्याएं हैं। अब देखना आप इसे कैसे हल करोगे। भाई इसे एकदम ना आप समीकरण की तरह ही ट्रीट करोगे, ठीक है। केवल दो ऑप्शन होंगे, जब आप माइनस से गुणा भाग करोगे तो चिन्ह पलट जाएगा, या तो आप संख्याओं को वन अपॉन करोगे तो चिन्ह पलट जाएगा। बाकी जो ये चिन्ह है ये एकदम समीकरण की तरह ही बिहेव करेगा। अब देखना माइनस तीन को पहले हम उधर ले जाएंगे तो भाई यहां पे क्या हो जाएगा, पांच एक्स, यहां हो जाएगा सेवन प्लस थ्री, इस प्रकार से। अब भाई सात और तीन कितने होते हैं, दस हो जाएंगे, तो यहां आ जाएगा दस। अभी क्या करोगे आप, पांच से भाग कर दोगे, तो भाई यहां लिखना कि पांच से भाग करने पर, जब भी पांच से भाग करोगे तो भाई कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। अब देखना x का मान जो है वो दो से छोटा है। अभी आपको भाई पूर्णांक में मान लिखने हैं, तो पहले आप मान कर चलो कि आप पूर्णांक में लिखना चाह रहे हो। तो भाई दो से छोटे कौन मान होते हैं, भाई दो से छोटा होता है एक, ठीक है, एक से छोटा होता है जीरो, फिर होता है माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, और भाई इस प्रकार से आप माइनस में कितनी भी संख्याएं लिखते जाओ वे सभी संख्याएं दो से छोटी ही मानी जाएंगी। ये कब हो रहा है? जब x एक पूर्णांक है तब। दूसरी बात, अगर x एक वास्तविक संख्या है तब, अब बहुत ध्यान देना है आपको भाई। देखो वास्तविक संख्याओं में क्या होता है, दो से छोटी संख्या जरूरी नहीं एक हो, एक से बड़ी ऐसी कई सारी संख्याएं होंगी, अनगिनत संख्याएं होंगी जो एक और दो के बीच में ही आ जाएंगी। तो जब कभी वास्तविक संख्या का नाम ले तो आप हमेशा छोटा ब्रैकेट बनाओ, दो से छोटा लिखना है तो पहले यहां दो लिख लो और इधर आप माइनस इनफाइनाइट तक चले जाओ। ठीक है, छोटे ब्रैकेट का ये मतलब होता है कि आपको ना तो दो लेना है ना लेना है माइनस इनफाइनाइट, बस आपको इनके बीच की जो भी संख्याएं होती होंगी आपको वो लेनी है। ठीक है, तो ये हो जाएगा कब, जब वास्तविक संख्याएं हों तब। भाई अगर समझ में ना आया हो तो देख लो, जैसे x का मान दो से छोटा है तो अगर कहीं पर आप लिख दो 1.9 तो ये वाला भी x का मान यहां पर माना जाएगा कब, जब वास्तविक मान है तब, लेकिन ये पूर्णांक में नहीं माना जाएगा। तो वास्तविक संख्याओं में भाई 1.9, 1.91 ऐसे आप कोई भी संख्या दशमलव में लिखोगे तो वो दो से छोटी होगी, वास्तविक होगी और भाई यहां पर आंसर मानी जाएगी। तो वास्तविक में क्या करना है, छोटा ब्रैकेट बनाओ, आपको दो लिख दो, नीचे जाना है तो आपको माइनस इनफाइनाइट, ऊपर जाना है तो प्लस इनफाइनाइट, बस ब्रैकेट क्लोज कर दो भाई। छोटे ब्रैकेट का मतलब होता है ना तो आपको दो गिनने हैं ना गिनना है आपको माइनस का इनफाइनाइट, इनके बीच की संख्याएं आपको गिननी है, वही आंसर मानी जाएंगी। ऐसे ही आप आ जाओ चौथे वाले सवाल पर। ठीक है भाई, प्रत्येक सवाल को ना बहुत ढंग से आपको देखना है क्योंकि भाई प्रश्नावली बहुत बड़ी है और भाई प्रत्येक सवाल लगभग ऐसा ही है। यहां पर आ जाओ, थ्री एक्स प्लस एट, अब देखो क्या होगा, आठ ना उधर चले जाएंगे तो क्या होगा, थ्री एक्स बड़ा है और भाई इस प्रकार से हो जाएगा माइनस के आठ, तो यहां आ जाएगा माइनस के छह, भाई घटा दोगे तो माइनस के छह आ जाएंगे, तो यहां आ जाएगा x बड़ा है माइनस के दो। हमने क्या किया है, तीन से भाग कर दिया है दोनों पक्षों में। x का मान माइनस दो से बड़ा है, आपको पहले पूर्णांकों वाले मान लिखने पड़ेंगे। तो भाई पहले पूर्णांक में बताओ कौन कौन से मान माने जाएंगे। तो माइनस दो से बड़े कौन कौन से मान होते हैं, माइनस एक होता है, जीरो होता है, एक होता है, दो होता है। और भाई आप प्लस में कोई भी मान लिखते चले जाओ वो सब माइनस दो से बड़े ही होंगे। क्लियर हो गया ना पूर्णांक। अब आ जाओ वास्तविक संख्याओं में।
वास्तविक, यहां लिख दिया करो कि भाई यहां पर हम वास्तविक मान निकालना चाह रहे हैं। वास्तविक में क्या होगा भाई, माइनस दो से बड़ा लेना है तो इधर आप लिख दो माइनस दो, बड़ा लेना है तो सीधा आप चले जाओ प्लस इनफाइनाइट तक, और हमेशा छोटा ब्रैकेट लगाओ क्योंकि भाई इसका मतलब होता है ना तो हमें माइनस दो गिनना है और ना ही प्लस इनफाइनाइट, इनके बीच की संख्याएं हमें गिननी है, तो भाई वो वास्तविक वाले मान हो जाएंगे। ठीक है, तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर चार। अगर भाई यहां तक क्लियर हो गया है तो आगे जो सवाल हैं प्रश्नावली में वो भाई काफी आसान लगने वाले हैं आपको। तो भाई जो आगे के सवाल हैं वो आपको हम अगले वीडियो में बताएंगे।